नमस्कार, PP news line के Prime Tine में आप सबका स्वागत। मैं हूं रजनी अनुभव। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं आज दिन भर की प्रमुख सुर्खियों पर। जम्मू एयरपोर्ट के रनवे विस्तारीकरण के चलते इसे 15 दिनों तक बंद रखने पर इंडिया एयरफोर्स और एयरपोर्ट अथॉरिटी में नहीं बन पा रही सहमति। उपराज्यपाल से की हस्तक्षेप की मांग। प्रदेश के कोरोना मुक्त होने पर भी अंतर्राज्यीय परिवहन बंद होने से लोगों को करना पड़ रहा भारी दिक्कतों का सामना। पाकिस्तान की कायराना हरकत एक बार फिर आई सामने। ढाबा संचालक के पुत्र को गोली मारकर अपनी बौखलाहट का दिया सबूत। और भारतीय सेना के मजबूत इरादों के आगे चीन के झुकने से लद्दाख के लोगों के हौसले चढ़े परवाज, सुनहरा दिखा भविष्य। अब समाचार विस्तार से, लेकिन पहले एक नजर आज के मुद्दे पर।
मुद्दा ये है कि जम्मू कश्मीर के अंदर, खासकर जम्मू में, प्रॉपर्टी टैक्स को लेकर बहुत बड़ा असमंजस फैला हुआ है। यहाँ लोग भय में हैं कि उनके ऊपर एक नया टैक्स थोपा जा रहा है। महंगाई की पहले से मार है और ऊपर से प्रॉपर्टी टैक्स लगाया जा रहा है। हालांकि कल जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन की डिप्टी मेयर ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा कि हम अभी टैक्स लगाने नहीं जा रहे हैं, लेकिन वो अपनी बात पे क्लियर नहीं थी। उन्होंने यही कहा था कि अभी नहीं लगाने जा रहे हैं, लेकिन इसमें जब सारे रिप्रेजेंटेटिव इसको पास करेंगे हाउस के अंदर, फिर उसके बारे में सोचा जाएगा। ये तो लोगों को एक भ्रम फैलाने वाली बात है। जब सब जानते हैं कि कॉरपोरेशन के अंदर मेजॉरिटी भारतीय जनता पार्टी की है और जो भी वो बिल लाएंगे, जो भी प्रपोजल लाएंगे, वो तो कामयाब होगा ही। और जम्मू के अंदर आने वाले दिनों में प्रॉपर्टी टैक्स थोपा जाएगा, इस बात में सोचने के लिए या इस पे कोई दो राय नहीं।
गुपकार कश्मीर का सबसे पॉश इलाका। बुधवार को ये मार्ग उस समय चर्चा में आया जब यहाँ रातों रात तैयार हुई रहमत की दीवार लोगों को नजर आई। रहमत की दीवार सदस्यों में अक्सर श्रीनगर समेत प्रदेश के विभिन्न भागों में नजर आती है। ये वो दीवार है जहां कई लोग गरीबों के लिए कपड़े व अन्य सामान छोड़ जाते हैं। गुपकार में पहली बार रहमत की दीवार बनी है, वह भी तब जब बुधवार को विदेशी राजनयिक कश्मीर के हालात जानने 2 दिवसीय दौरे पर श्रीनगर पहुंचे। सांसद डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला की बेटी साफिया अब्दुल्ला खान ने इस दीवार की तरफ सभी का ध्यान दिलाते हुए ट्वीट किया। भारतीय सेना के मजबूत इरादों के आगे चीन के झुकने से लद्दाख के लोगों के हौसलों को परवास मिली है। अब लद्दाखी वास्तविक नियंत्रण रेखा पर होटल खोलकर भविष्य को बेहतर बनाने के ख्वाब देख रहे हैं। पूर्वी लद्दाख में चीन से सटे इलाकों में भारतीय सेना के पांव पक्के हो जाने से लद्दाखी लोगों का भी हौसला बुलंद हो गया है। कभी नियंत्रण रेखा पर बसे मुलबेग के लोग भविष्य को लेकर आशंकित थे। आज उनकी पूरी कोशिश है कि पर्यटन से लद्दाख अर्थव्यवस्था को बेहतर बनाने की मुहिम में उन्हें भी उनका हिस्सा मिले।
कश्मीर पहुंचे विदेशी राजनयिक एक ओर घाटी के बदलाव के माहौल से प्रफुल्लित दिखे। वहीं पाकिस्तान और उसके पालतू आतंकी संगठन कश्मीर की अमन को भंग करने की साजिशें बुनते रहे। इस दौरे के दौरान श्रीनगर के डल गेट क्षेत्र में संयुक्त राष्ट्रीय कार्यालय से करीब 100 मीटर दूर एक कायराना हमले में ढाबा संचालक के पुत्र को गोली मार दी गई। इसके अलावा राजौरी और पुलवामा में आईईडी धमाके की साजिश को सुरक्षा बलों ने नाकाम कर दिया। जिला को कोरोना मुक्त कर दिया गया है, फिर भी लखनपुर व बसोली में अंतर्राज्यीय परिवहन सेवा बंद है, जिसके कारण रोजाना पड़ोसी राज्य पठानकोट व हिमाचल प्रदेश जाने वाले स्कूल कॉलेज के विद्यार्थियों के अलावा नौकरी पेशा व कारोबारियों के साथ साथ विभिन्न राज्यों से आने वाले पर्यटकों को काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। आलम यह है कि विभिन्न राज्यों से आने के बाद कई किलोमीटर पैदल चलकर अपने घर जाने के लिए अगली बस पकड़ने को मजबूर होना पड़ रहा है। सबसे ज़्यादा परेशानी स्कूल कॉलेज जाने वाले विद्यार्थियों को हो रही है। इतना ही नहीं, लखनपुर में हो रहे रैपिड टेस्ट में अभी तक एक भी व्यक्ति कोरोना संक्रमित नहीं मिला है। गजनवी फोर्स के कुख्यात आतंकी शेर अली को कुवैत सरकार ने बुधवार को डिपोर्ट कर दिया। नई दिल्ली से बुधवार को जम्मू कश्मीर पुलिस उसे जम्मू ले आई। शेर अली गुलाम कश्मीर से पुंछ के रास्ते आतंकियों की घुसपैठ और हथियारों व मादक पदार्थों की तस्करी के मामले में दो वर्षों से सक्रिय था। इसके अलावा उसने पुंछ में आतंकवाद को जिंदा करने के लिए पूरा मॉड्यूल भी खड़ा कर लिया था। भारतीय सेना और जेकेपी ने 17-18 फरवरी की रात को संयुक्त रूप से हथियारों का एक बड़ा जखीरा बरामद किया है, जिसमें जम्मू क्षेत्र के रियासी जिले के भीतरी इलाकों में युद्ध के सामान भी शामिल हैं। 17 फरवरी की देर शाम रियासी जिले में मक्खीदार के दूरस्थ घने जंगलों में संदिग्ध गतिविधियों के बारे में विश्वसनीय सूत्रों से इनपुट प्राप्त हुआ था। ये जंगी भंडार रियासी जिले में मक्खीदर वन के दूरस्थ निर्जन जंगलों में बड़े क्षेत्र में फैले हुए थे। भारतीय सेना और जेकेपी द्वारा संयुक्त रूप से स्थानीय अंतर इकाइयों द्वारा समर्थित लगातार खोज के निरंतर प्रयासों ने हथियारों और युद्ध जैसे विशाल भंडार का सफलतापूर्ण पता लगाया है। भारतीय सेना और जेकेपी ने 17-18 फरवरी की रात को संयुक्त रूप से हथियारों का एक बड़ा जखीरा बरामद किया है, जिसमें जम्मू क्षेत्र के रियासी जिले के भीतरी इलाकों में युद्ध के सामान भी शामिल हैं। 17 फरवरी की देर शाम रियासी जिले में मक्खीदार के दूरस्थ घने जंगलों में संदिग्ध गतिविधियों के बारे में विश्वसनीय सूत्रों से इनपुट प्राप्त हुआ था। ये जंगी भंडार रियासी जिले में मक्खीदर वन के दूरस्थ निर्जन जंगलों में बड़े क्षेत्र में फैले हुए थे। भारतीय सेना और जेकेपी द्वारा संयुक्त रूप से स्थानीय अंतर इकाइयों द्वारा समर्थित लगातार खोज के निरंतर प्रयासों ने हथियारों और युद्ध जैसे विशाल भंडार का सफलतापूर्ण पता लगाया है।
जम्मू एयरपोर्ट के रनवे विस्तारीकरण के चलते 5 से 15 मार्च करीब 15 दिनों के लिए बंद रखने के लिए एयर इंडिया फोर्स और एयरपोर्ट अथॉरिटी के बीच सहमति नहीं बन रही है। आईएएफ रनवे विस्तारीकरण के लिए 15 दिनों से एयरपोर्ट पर विमान परिचालन को बंद रखने की बात कर रही है। वहीं एयरपोर्ट अथॉरिटी रात्रि के निर्माण में कार्य करवाने को कह रही है ताकि विमान परिचालन बाधित ना हो। जम्मू एयरपोर्ट निदेशक प्रभात रंजन ब्योरिया ने एयरपोर्ट अथॉरिटी के साथ उपराज्यपाल और मुख्य सचिव को इस संबंध में हस्तक्षेप करने की मांग की है। 15 दिनों तक एयरपोर्ट बंद रहने से एयरपोर्ट अथॉरिटी को 5 करोड़ रुपए तक का नुकसान होने का अनुमान है। गुलमर्ग में किसी भी तरह के निर्माण और पेड़ों की कटाई पर हाईकोर्ट ने रोक लगा दी है। जस्टिस अली मोहम्मद मागरे और जस्टिस विनोद चैटर्जी कौल की खंडपीठ ने बुधवार को इस मामले से जुड़ी एक याचिका पर सुनवाई करते हुए ये आदेश दिया। याचिका में गुलमर्ग के पर्यावरण को बचाने की मांग की गई थी। जम्मू कश्मीर के दौरे के दूसरे दिन विदेशी प्रतिनिधिमंडल ने भारतीय सेना और जम्मू कश्मीर पुलिस के अधिकारियों से मुलाकात की। इस दौरान घाटी में सुरक्षा व्यवस्था के साथ ही कई अन्य मुद्दों पर चर्चा हुई है। एसएसपी अनंतनाग संदीप चौधरी ने राजनयिकों को जन भागीदारी, रोजगार मुहैया कराने के प्रयासों के साथ ही विभिन्न मामलों की जानकारी दी। श्रीनगर एसपी शीमा नबी ने कोविड काल में पुलिस द्वारा निभाई गई जिम्मेदारी के बारे में बताया। जम्मू कश्मीर के तराल में सुरक्षा बलों को बड़ी कामयाबी मिली है। आतंकियों के तीन मददगारों के पास से आईईडी बनाने की सामग्री बरामद की गई है। गिरफ्तार आतंकियों के मददगार हिजबुल के लिए काम कर रहे थे। खुफिया जानकारी के आधार पर कार्यवाही करते हुए अवंतीपुरा पुलिस, सेना की 42 आरआर और सीआरपीएफ की 180वीं बटालियन ने त्राल में दो स्थानों पर तलाशी अभियान शुरू किया। इस दौरान आतंकी संगठन हिजबुल मुजाहिदीन के तीन सहयोगियों को गिरफ्तार करने में सफलता मिली। अब वक्त हो चला एक ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
हमारे यहाँ बढ़िया क्वालिटी के ब्रांडेड स्पेक्टिकल्स, सनग्लासेस और कॉन्टैक्ट लेंसेज मिलते हैं।
आपका भरोसेमंद एक ही नाम,
GEM opticians Gandhinagar,
GEM opticians Nai Basti,
GEM opticians Amphalla.
GEM opticians Trikuta Nagar.
Break के बाद बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की तरफ। पहले टोल प्लाजा, फिर पेट्रोल, डीजल और एलपीजी की गैस की कीमतों में बढ़ोतरी और अब प्रॉपर्टी टैक्स, इन सब मुद्दों को लेकर पैंथर्स पार्टी के अध्यक्ष हर्षदेव सिंह की अध्यक्षता में सरकार के खिलाफ जोरदार प्रदर्शन किया गया और कहा कि ये बढ़ती महंगाई गरीब लोगों को भट्टी में डालने का काम कर रही है।
दिन ब दिन जो है नीचे जा, जा रही है अर्थव्यवस्था हमारी बहुत ज़्यादा खराब हो चुकी है, लेकिन इस दौर में भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार जिस तरीके से लोगों की जेबों के ऊपर एक डाका डाल रही है, उसी को लेकर आज हमने यहाँ प्रदर्शन किया है और यहाँ लोग नारे लगा रहे हैं, हम दो हमारे दो, डीजल नब्बे पेट्रोल सौ, यानी दो लोगों को खुश किया जा रहा है इस मुल्क के अंदर, अंबानी और अडानी को, और बाकी जो गरीब लोग हैं उनको जिस तरीके से पीसा जा रहा है, कुचला जा रहा है, वो पैंथर्स पार्टी बर्दाश्त करने के लिए हरगिज़ तैयार नहीं है और इस मुहिम को आगे ले जाएगी। गरीब की लड़ाई जो है वो पाए तकमील तक ले जाएगी। ये हम भारतीय जनता पार्टी की।
2017 में सरकार द्वारा एसआरओ 43 को संशोधित कर एसआरओ 376 में बदलने के बाद पुलिस विभाग की पीड़ित परिवारों ने उनको सरकार द्वारा एसआरओ 376 का लाभ नहीं देने का आरोप लगाते हुए आज प्रेस क्लब जम्मू के बाहर प्रदर्शन किया और पीड़ित पुलिस कर्मियों के परिवारों को एसआरओ 376 के तहत सरकारी नौकरियां देने की मांग की।
के बच्चे जो हैं वो रोड पे हैं, क्यों हैं? इसलिए हमारा हमारी रिक्वेस्ट है, गवर्नर साहब से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ हमारा मसला जल्दी से जल्दी हल कीजिए। और ऐसा ना हो हम आज प्रेस क्लब से हम दस दिन से प्रोटेस्ट कर रहे हैं, हम रोड पे आने मजबूर हो जाएं। और आप आप ये चाहते हो, अच्छा ये चाहते हो कि आप पुलिस फैमिली जो है रोड पे सफ़र करे, रोड पे प्रोटेस्ट करे, आज ऐसा अच्छा नहीं लगता। वैसे आप पुलिस वालों को फर्स्ट नंबर पे प्रायोरिटी देते हो, लेकिन पुलिस फैमिली के बच्चे को आप ये नहीं समझ रहे हो कि उनका मसला क्या है क्या नहीं है। प्लीज़ हमारी ये रिक्वेस्ट है गवर्नर साहब से कि जल्दी से जल्दी हमारा मसला जो है हल किया जाए।
आम आदमी पार्टी द्वारा आज शांतिपूर्ण प्रदर्शन किया गया। उनका कहना यह था कि आम आदमी पार्टी गरीब और असहाय लोगों की मदद करने वाली पार्टी है। उन्होंने सरकार से पुरजोर मांग की कि अगर दिल्ली में 200 यूनिट बिजली फ्री हो सकती है तो जम्मू कश्मीर में 300 यूनिट बिजली फ्री क्यों नहीं हो सकती। उन्होंने ये भी कहा कि आज वो शांतिपूर्ण प्रदर्शन कर रहे हैं, यदि उनकी मांगों पर गौर नहीं किया गया तो वे उग्र प्रदर्शन करने के लिए मजबूर हो जाएंगे। साथ ही साथ उन्होंने इसके लिए डिवकाम और उपराज्यपाल को ज्ञापन भी सौंपा।
हमारा ये पीसफुल था निसंदेह। अगर अगर हमें कोई भी आगे की रणनीति को तय करने में अगर थोड़ा सा भी हमें टाइम मिलेगा, सरकार अगर हमारी बातों को ना माने, निसंदेह आम आदमी पार्टी हर गली के अंदर, हर नुक्कड़ के अंदर, हर जिला के अंदर, हर ब्लॉक के अंदर अपना आंदोलन करेगी और गरीब जनता को, आम आदमी पार्टी की एक ही पहचान है, असहाय, दलित, पिछड़ा, जिसको कोई नहीं पूछता था, आम आदमी पार्टी ने उन सब वर्गों के साथ खड़े होकर उनके हक और हकूक की लड़ाई लड़कर जब तक उनको हक नहीं मिलता, आम आदमी पार्टी चैन से।
नए कृषि कानूनों को काला कानून करार देते हुए यूनाइटेड किसान फ्रंट द्वारा आज विरोध प्रदर्शन किया गया। उन्होंने रेलवे ट्रैक को पूरी तरह से ब्लॉक कर दिया और कहा कि सरकार इन काले कानूनों को जल्द से जल्द वापस ले।
ये उनके लिए है, ये हम सब के लिए है, ये सिर्फ किसानों की लड़ाई नहीं है, ये हमारे पूरे वर्ल्ड की, पूरे देश की, पूरी जनता के, हमारे यूथ की लड़ाई है, क्योंकि इस बिल का नुकसान सिर्फ किसानों को नहीं है, हमारी आने वाली जनरेशन को भी है। Thank you so much.
PP news line के प्राइम टाइम के आज के इस अंक में बस इतना ही। मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाजत और आप जुड़े रहिए PP news line के साथ। नमस्कार।
जम्मू में आई टेस्टिंग की साइंटिफिक और मॉडर्न टेक्नोलॉजी के लिए हमेशा याद रखें जहां पर रखा जाता है आपकी हर जरूरत का ख्याल।
Gem Opticians. Gem Opticians with the facility of eye exercise, A scan biometry, pachymetry और ऑटोमेटेड फील्ड एनालाइजर।
और हाँ, हमारे यहाँ बढ़िया क्वालिटी के ब्रांडेड स्पेक्टिकल्स, सनग्लासेस और कॉन्टैक्ट लेंसेज मिलते हैं।
आपका भरोसेमंद एक ही नाम,
जेम ऑप्टिशियंस, गांधीनगर।
जेम ऑप्टिशियंस, नई बस्ती।
जेम ऑप्टिशियंस, अम्फल्ला।
जेम ऑप्टिशियंस, त्रिकुटा नगर।